हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Cric11 Prediction में। तो गाइस चलिए दिन स्टार्ट हो गया है। पहला European T ten cricket league के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं, जो कि खेला जाएगा Pak I care versus force fire के बीच में। मुकाबला आज दोपहर आप लोगों को साढ़े तीन बजे देखने को मिल जाएगा। टोटल चार मैच खेले जाएंगे। सबकी वीडियो आप लोगों को चैनल पे मिलने वाली है, तो सिंपल सा एक छोटा सा काम करना है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आप वीडियो तो ज़रूर देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और आफ्टर टॉस की जो भी अपडेट होगी वो आप लोगों को telegram के चैनल पे बता दिया जाएगा, जिसका कि लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। आप यहाँ पे आइए, बहुत अच्छी विनिंग होने वाली है। लिंक वर्क ना करे तो क्रिक टू फाइव एट जीरो चाहो तो आप लोग लिख करके सर्च करके भी आ सकते हो। आना तो चार नवंबर का पिंड मैसेज होगा, एक बार ज़रूर चेक कर लेना। चलो गाइस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। कुछ बेसिक चीज़ों के साथ स्टार्ट करते हैं। तो पाक आई केयर का टीम अच्छा है, फोर्स फायर का टीम का फॉर्म अच्छा नहीं है, ठीक है। तो पाक आई केयर की टीम थोड़ी सी मजबूत रहने वाली है, because force fire की टीम बहुत मतलब बुरी स्थिति में है। अगर बात की जाए वेन्यू की, तो ये कार्टमा ओवल, कार्टमा स्पेन का ग्राउंड रहने वाला है, जो कि फुल्ली बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहने वाली है। आप लोगों को तेज गति के गेंदबाज लेके चलने हैं, बैट्समैन लेके चलने हैं, बारिश के चांस नहीं रहने वाले हैं। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे देखोगे औसतन स्कोर 170 रन बताया जा रहा है, प्लस छः विकेट पिछले पाँच मैचों में मात्र छः विकेट गिरे हैं, जहाँ पे छः के छः विकेट पेसर्स ने निकाले हैं। थोड़ा सा और मैं आप लोगों को ग्राउंड के बारे में अच्छे से बताना चाहूँगा। पिछले कुछ मैच यहाँ पे खेले गए हैं। लास्ट नाइट ही एक मैच देखना 170 वाला बना था, ड्यूरेक्स की टीम 170 बना दी थी और एक एक सौ उनहत्तर बनाई थी और एक रन से जीना बारसिया की टीम इस मुकाबले को मतलब जीत गई थी। आप देख सकते हो यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा 198 मतलब 200 का आंकड़ा लगभग, 170 प्लस 170 प्लस, फिर यहाँ पे आइएगा 160 प्लस। तो आप लोग समझ सकते हो बैटिंग वाले यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाले हैं। इस प्रकार समझ लो ना भाई, 60 बॉलों का क्रिकेट है। कल तक 12 की औसतन एवरेज से रन बन रहा था, आज आप 15-16 की औसतन एवरेज से यहाँ पे रन बनता हुआ देख, देख सकते हो। इसका मतलब यही हुआ ना भाई कि बैट्समैन फुल्ली आप लोगों को हावी रहने वाले हैं। अगर समझ लो ये टी ट्वेंटी क्रिकेट रहता ना, 120 गेंदों का क्रिकेट रहता तो निश्चित तौर पे 300 प्लस का आप लोगों को आंकड़ा देखने को मिलने वाला था। तो बैट्समैन को ही फेवर करके चलना है, बाकी ज़्यादा कुछ चीज़ें बताने लायक यहाँ पे रहती नहीं है। हाँ, पिक के तरफ से कुछ कॉमन खिलाड़ी जैसे कि बाबर हो गए, कोयले हो गए, पिछले गेंद में कोयले 30 बॉलों में शतक मार के आ रहे हैं, एस भरत हो गए। और पिछले दिन ना मतलब आ, कल बहुत शतक लगे हैं, 30 गेंद 32 गेंद में शतक लग रहे थे। और फोर के तरफ से जे होगर्थ हो गए, ए बैलवाल हो गए, सी वैलेंस हो गए। बाकी इन लोगों का बैटिंग क्रम क्या रहता है आप चाहो तो देख सकते हो।
अब स्टैट्स वगैरह प्रोवाइड कराने का कोई मतलब है नहीं, क्योंकि टी टेन में कोई स्टैट्स मैटर करता नहीं है। देखो सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन, उससे पहले दोनों टीमों की लाइनअप आप चाहो तो देख सकते हो। देखो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है ना, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, उठा लो और 90% उनके खिलाड़ी को ले लो जो कॉमन खिलाड़ी है, क्योंकि 90% मैचों में वही परफॉर्मेंस करके देने वाले हैं। अगर एहसान की फॉर्म की बात की जाए तो पिछले तीन मैचों में इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूँ यूरोपियन टी टेन में ई सी एस टी टेन के लायक परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि ई सी एस टी टेन में बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस था जो अभी स्पेन में खेला गया था, तीन चार शतक इन्होंने अकेले लगाया था। गार्डन की बात करते हैं तो हालिया फॉर्म इनका और ठीक ठाक है, क्योंकि देखो टॉप ऑर्डर में दोनों बैटिंग करेंगे तो इस वजह से मैं कहूँगा कि आप अपने टीम में ज़रूर ट्राई कर लो। बैटिंग सेक्शन से कोयले पिछले मैच में तीस बॉलों में इन्होंने शतक लगाया है। ए बी डिविलियर्स का यहाँ पे रिकॉर्ड ये लोग तोड़ते हैं, कोई उनतीस गेंद में लगाता है, कोई तीस गेंद में लगाता है। तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि ये एबीडी से बड़े खिलाड़ी हैं? जी बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि ये जो होता है ना ग्राउंड हो गया ये, यहाँ पे ये जो पिच होती है पिच के ऊपर मैट बिछी हुई होती है हरी कलर की, और बॉलर भी अपने धुन में बॉलिंग करते हैं भाई, कहीं भी फेंक देते हैं, तो बैट्समैन पाते हैं, नो बॉल पाते हैं, कुछ भी पाते हैं, बहुत मारते हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक ऑफिशियली क्रिकेट नहीं होती है, एक समझ सकते हो गली टाइप की क्रिकेट होती है। हाँ, सी वैलेंस को भी टीम में ट्राई कीजिए। पहले कोयले का फॉर्म देख लो, बहुत अच्छा है, कैप्टनसी मटेरियल खिलाड़ी बन चुके हैं अब। सी वैलेंस आप अपने टीम में ट्राई कीजिएगा, दो विकेट आप इनसे एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। वैसे पिछले कुछ मैचों से ये शांत रहे हैं, एक छिहत्तर वाला परफॉर्मेंस हटाया जाए तो देखोगे स्टार्टिंग में यहाँ पे शांत रहे हैं, ठीक है, लेकिन टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे तो एडवांटेज है, क्योंकि बैटिंग को फुल्ली फेवर करने वाली ग्राउंड, तो आप अपने टीम में लेके चलिएगा। एस अली पाँच नंबर पर आई थिंक इनका बैटिंग क्रम रहने वाला है, और परफॉर्मेंस भी अभी थोड़ा कोई ठीक ठाक नहीं है। बैटिंग क्रम की बात की जाए तो पाँच नंबर पे खेलेंगे, तो फिलहाल मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। यासीन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, चार नंबर पे इनका बैटिंग क्रम है। वैसे देखो चल नहीं रहे हैं लेकिन बैटिंग क्रम अच्छा है। मैं कह रहा हूँ ना, कुछ कॉमन खिलाड़ी हैं जो कि अपने परफॉर्मेंस को बार बार कंटिन्यू करते हैं, और उस कॉमन खिलाड़ी में यासीन का नाम यहाँ पे नहीं आता है। लेकिन जो लोग रिस्क टेकर हो चाहे तो टीम में लेके चल सकते हैं, बिकॉज बैटिंग विकेट है, चार नंबर बैटिंग क्रम है, तो आप लोगों को अच्छा खासा काम करके दे सकते हैं। एस अली से तो ऊपर ही आएंगे यासीन बैटिंग करने, भले एस अली को सिक्सटी परसेंट लोग ले जा रहे हैं उससे नहीं मतलब है, लेकिन बैटिंग क्रम यासीन का ऊपर है, तो आप चाहो तो यासीन को ले सकते हो। जैसे कि मैं ए नबी के बारे में बार बार कह रहा था, अब तो वो कॉमन खिलाड़ी हो गए, हर मैच में परफॉर्मेंस कर रहे हैं। जो लोग मेरी टी टेन की कंटिन्यूसली वीडियो देख रहे होंगे वो लोग समझ रहे होंगे मैं क्या चीज़ बता रहा हूँ। मैं यासीन को ले रहा हूँ, एस अली को ड्रॉप करके चल रहा हूँ। बाबर ज़्यादा सोचना नहीं है, इनको तो ले लीजिए, मेरे फेवरेट ऑलराउंडर, बस इस वजह से मत लीजिए, लेकिन परफॉर्मेंस देखिएगा तो हर मैच में इनका परफॉर्मेंस है, हाँ हंड्रेड परसेंट ये परफॉर्मेंस देने वाले खिलाड़ी है। ओपन करेंगे, दो ओवर की बॉलिंग करेंगे। कैमरियन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, आप अपनी टीम में ज़रूर इनको जगह दीजिएगा। पिछले तीन चार मैच से वैसे परफॉर्मेंस नहीं आया है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बैटिंग क्रम अच्छा है और दो ओवर की बॉलिंग आप लोग इनसे एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। जे होगर्थ की बात करते हैं बहुत गजब का परफॉर्मेंस, आप अपनी टीम में इनको भी लेके चलिए। एस भारत की बात करते हैं, इनका भी ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है, मेरी टीम में ये भी जगह बनाने वाले हैं, ठीक है। और एस भारत देखो बैटिंग क्रम वैसे नीचे है, लेकिन दो ओवर आप इनसे एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से सबसे पहले बेलवाल को आप अपनी टीम में ट्राई कर लो। उसके बाद देखो आप लोगों को ना ग्रैंड लीग जीतना है तो आप लोगों को सिंपल सा एक चीज़ करना है, सिर्फ बॉलर्स में आप लोगों को रोटेशन करना है, ठीक है। बॉलर्स आप लोगों को रोटेट करने हैं, क्योंकि देखो एक विकेट के 25 पॉइंट मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे इतने ज़्यादा मार पड़ रहे हैं ना बॉलर को कि वो 17 पॉइंट 18 पॉइंट से ज़्यादा दे नहीं पा रहे हैं एक विकेट का। बैलवाल आप लोगों को ओपन करेंगे, दो ओवर की बॉलिंग करेंगे तो इंपॉर्टेंट है, आप चाहो तो ऐसे में इनको वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। रब्बानी की बात करते हैं तो पिछले दो मैच में कुछ खासा नहीं किया है, देखो विकेट ले लेकर आए हैं, पिछले दोनों मैच में इनको एक एक विकेट मिला है, फिर भी 19 पॉइंट दे पाए हैं। इसी वजह से कह रहा हूँ बैट्समैन को लेकर चलो। अब बैट्समैन अगर 30 रन भी कर दे रहा है ना भाई 300 के स्ट्राइक रेट से, तो 60 पॉइंट पैंसठ पॉइंट वो दे के जा रहा है, जो कि लगभग तीन विकेट दो विकेट के बराबर होता है, ठीक है। हाँ तो जे किंग की बात करते हैं, जे किंग का परफॉर्मेंस देखिएगा, इनका परफॉर्मेंस और रब्बानी के कंपेयर में अच्छा है तो मैं इनको टीम में लेना चाहूँगा। जो लोग चाहें और भरत को ड्रॉप करके रब्बानी को ले सकते हैं, एच अली को ले सकते हैं, आतिफ का विकल्प है, आप इनके साथ जा सकते हो। और क्योंकि देखो ये जो तीन बॉलर है ना ग्रैंड लीग में, आप लोग इन्हीं पे रोटेशन करना। मैं अभी आप लोगों को एक चीज़ और बता दूंगा, फिलहाल देखो कैप्टनसी बाबर को दीजिए, सबसे सेफ मैं वाइस कैप्टनसी कैमरून को दूंगा। फिलहाल दो मैच में परफॉर्मेंस नहीं किए हैं पिछले, लेकिन दो ओवर की बॉलिंग चार नंबर पे बैटिंग है तो मैं इन्हीं को दूंगा। अब देखो ग्रैंड लीग में क्या टीम बनाना है, टीम आप लोगों को फुल्ली सेम रखना है, आठ से नौ खिलाड़ी, नौ, नौ खिलाड़ी आप लोगों को लगभग सेम रखने हैं, बाकी दो खिलाड़ियों में रोटेशन करना है, ठीक है। जैसे कि मान लो ये टीम हो गई, यहाँ पे आप लोगों को कॉमन टीम रखनी है, और यहाँ पे मान लो किसी टीम में भरत को हटा देना, किसी टीम में वैलेंस को हटा देना, ठीक। यहाँ से आप अपने टीम में एच अली को ट्राई कर लेना, रब्बानी को ट्राई कर लेना, ये एक ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बन गया। यहाँ तक कि आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कॉमन रख के चल सकते हो। और आफ्टर टॉस मैं आप लोगों को जो भी टीम होगी अपडेट होगी telegram पे बता दूंगा। देखो पिछला दिन जो टी टेन का मैच खेला गया था, ग्रैंड लीग में कौन खिलाड़ी परफॉर्मेंस किए थे, यहाँ पे देखो सारे कॉमन खिलाड़ी थे और कुछ तीन खिलाड़ी यहाँ पे परफॉर्मेंस किए थे, जिन तीन खिलाड़ी का नाम आप यहाँ पे से नोट कर लो। और इन तीन खिलाड़ी को मैंने टारगेट करके आप लोगों को बताया था कि आप अपने ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, रोटेशन करना। देख लो ये इन्हीं में से तीन खिलाड़ी निकल के आए थे ग्रैंड लीग वाले। तो कॉमन टीम स्मॉल लीग की टीम ही टीम में ही दो से तीन चेंजेस आप लोगों को करने होते हैं, ठीक है। ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी रैंक ला सकते हो। बाकी डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, आ जाना telegram का चैनल पे। वर्क ना करे लिंक तो क्रिक टू फाइव एट जीरो लिख करके सर्च करके आ सकते हो। बाकी बताइए वीडियो आपको कैसी लगी, मेरे बताने का तरीका कैसा लगा, और आप लोग यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।